नमस्कार, welcome to CareerEducation. CareerEducation में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पर बात करेंगे उस टॉपिक का नाम है बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान। जीव विज्ञान से हम लोग 500 महत्वपूर्ण प्रश्न कर रहे हैं, जिसमें आज हम लोग पार्ट टू कर रहे हैं। पार्ट वन भी किए हुए हैं, अगर अभी तक आप पार्ट वन नहीं देखे हैं तो जाकर पहले पार्ट वन देखिए, तो फिर आप पार्ट टू देखिए, क्योंकि 500 जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं ये सारा क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है। आप कोई भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम में इस वीडियो से और इस 500 महत्वपूर्ण प्रश्न से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, 100% बनेगा। तो अगर आप एनटीपीसी और ग्रुप डी का तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए तो ये वीडियो रामबाण जैसा काम करेगा, क्योंकि इस वीडियो से दो क्वेश्चन 100% आने की चांस हैं। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देखते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बिना देरी किए हुए। क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन को मैं थोड़ा जूम करके बड़ा कर देता हूं ताकि आपको पढ़ने में परेशानी नहीं हो। क्वेश्चन कह रहा है, हाँ क्वेश्चन कह रहा है मृत, हाँ दोस्तों, मृत आरबीसी को नष्ट किया जाता है। कहाँ पर नष्ट किया जाता है? तो यकृत के द्वारा। हाँ दोस्तों, मृत आरबीसी को नष्ट किया जाता है, यकृत के द्वारा नष्ट किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकता है, कौन रोकता है? तो हिपेरिन रोकता है। हाँ दोस्तों, शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकता है, कौन रोकता है? तो हिपेरिन रोकता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है, कौन करती है? तो कार्बोहाइड्रेट। हाँ दोस्तों, शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है तो कौन करती है? तो कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा प्रदान करती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रोटीन का सबसे पहले प्रयोग किया था। हाँ दोस्तों, प्रोटीन का सबसे पहले प्रयोग किया था, किसने किया था? तो जे बर्जिलियस ने किया था। किसने किया था दोस्तों? जे बर्जिलियस ने किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रोटीन बना होता है, हाँ दोस्तों, प्रोटीन बना होता है, किससे बना होता है? तो 20 अमीनो अम्ल से मिलकर बना होता है। प्रोटीन बना होता है किससे बना होता है दोस्तों? तो 20 अमीनो अम्ल से मिलकर प्रोटीन बना होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बच्चों में क्वाशियोरकोर तथा मरास्मस की बीमारी होती है। हाँ दोस्तों, बच्चों में क्वाशियोरकोर तथा मरास्मस की बीमारी होती है प्रोटीन की कमी के कारण। किसकी कमी के कारण होती है दोस्तों? तो प्रोटीन की कमी के कारण होती है। बच्चों में क्वाशियोरकोर तथा मरास्मस की बीमारी होती है तो प्रोटीन की कमी के कारण होती है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के शरीर को आवश्यकता होती है, हाँ दोस्तों, मनुष्य के शरीर को आवश्यकता होती है तो 20 प्रकार की प्रोटीन की। हाँ दोस्तों, मनुष्य के शरीर को आवश्यकता होती है? तो 20 प्रकार की प्रोटीन की आवश्यकता होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक ग्राम वसा से ऊर्जा उत्पन्न होती है, कितना ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है। हाँ दोस्तों, एक ग्राम वसा से ऊर्जा उत्पन्न होती है, कितनी ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विटामिन की खोज किया था। हाँ दोस्तों, विटामिन की खोज किया था, किसने किया था? तो फंक ने किया था। विटामिन की खोज किया था, किसने किया था दोस्तों? तो फंक ने किया था, सन 1911 ईस्वी में किया था। किसना इस किस ईस्वी में किए था? तो सन 1911 ईस्वी में किया था। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के वीडियो हरदम आपको पर डे एक वीडियो मिलते रहेगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विटामिन ए तथा विटामिन बी की खोज की थी, किसने की थी? विटामिन ए तथा विटामिन बी की खोज की थी किसने? तो मैकुलन ने। किसने की थी दोस्तों? मैकुलन ने की थी विटामिन ए तथा विटामिन बी की खोज। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन सी तथा डी की खोज की थी, विटामिन सी तथा डी की खोज की थी तो विटामिन सी की खोज होलकट ने की थी तथा विटामिन डी की खोज हॉपकिंस ने की थी। हाँ दोस्तों, विटामिन सी तथा विटामिन डी की खोज की थी होलकट एवं हॉकिंस ने। हाँ दोस्तों, विटामिन सी तथा विटामिन डी की खोज की थी होलकट एवं हॉकिंस ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जल में घुलनशील विटामिन है तो विटामिन बी तथा सी है। हाँ दोस्तों, जल में घुलनशील विटामिन है तो विटामिन बी और तथा विटामिन सी जल में घुलनशील विटामिन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वसा में घुलनशील विटामिन है तो vitamin A, vitamin D, vitamin E तथा विटामिन के वसा में घुलनशील विटामिन है। हाँ दोस्तों, यह क्वेश्चन आपको 100% रिपीट होने के चांस हैं, क्योंकि इस तरह सवाल, इस तरह के सवाल आपको 100% रिपीट करता है। तो आप इस तरह के सवाल पर जोर से याद कीजिए, 100% अपने दिमाग में रख लीजिए ताकि इस तरह के सवाल आएगा ही आएगा। वसा में घुलनशील विटामिन है तो vitamin A, vitamin D, vitamin E तथा विटामिन के वसा में घुलनशील विटामिन है। जल में घुलनशील विटामिन अगर पूछता है तो विटामिन बी तथा विटामिन सी जल में घुलनशील विटामिन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है शरीर में जल का भार होता है। हाँ दोस्तों, शरीर में जल का भार होता है, कितना होता है? तो पैंसठ से अस्सी प्रतिशत होता है। हाँ दोस्तों, शरीर में जल का भार होता है पैंसठ से अस्सी प्रतिशत। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक स्वस्थ मनुष्य को प्रतिदिन पानी पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए? तो चार से पाँच लीटर पानी पीना चाहिए। हाँ दोस्तों, एक स्वस्थ मनुष्य को प्रतिदिन पानी पीना चाहिए तो चार से पाँच लीटर पानी पीना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हड्डियों और दांतों को स्वस्थ रखने में सहायक अकार्बनिक पदार्थ हैं तो फ्लोरीन है। कौन सी अकार्बनिक पदार्थ हैं दोस्तों? तो फ्लोरीन है। हड्डियों और दांतों को स्वस्थ रखने में सहायक अकार्बनिक पदार्थ हैं तो फ्लोरीन है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अस्थियों एवं दांतों के निर्माण में सहायक होता है। हाँ दोस्तों, अस्थियों एवं दांतों के निर्माण में सहायक होता है। कौन सहायक होता है? तो कैल्शियम तथा फास्फोरस। हाँ दोस्तों, कैल्शियम तथा फास्फोरस सहायक होता है। यह क्वेश्चन मैं फिर रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है अस्थियों एवं दांतों के निर्माण में सहायक होता है तो कैल्शियम तथा फास्फोरस होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रक्त में हीमोग्लोबिन बनाने में सहायता करता है। हाँ दोस्तों, रक्त में हीमोग्लोबिन बनाने में सहायता करता है तो लोहा, आयरन। हाँ दोस्तों, लोहा करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोहा की कमी से होने वाला रोग है तो एनीमिया है। हाँ दोस्तों, लोहा की कमी से होने वाला रोग है तो एनीमिया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है तो ग्वाइटर है। कौन सी रोग है दोस्तों? ग्वाइटर है। ग्वाइटर को ही हम लोग घेंघा रोग भी कहते हैं। आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है ग्वाइटर यानी कि घेंघा रोग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। हाँ दोस्तों, विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल है। विटामिन ए का अच्छा स्रोत कौन सा है? तो अंडा है, गाजर है, दूध है। हाँ दोस्तों, विटामिन ए का अच्छा स्रोत है अंडा, गाजर और दूध। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग। हाँ दोस्तों, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है रतौंधी। रतौंधी जो होती है बीमारी वह विटामिन ए की कमी से होती है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बेरी बेरी नामक रोग होता है। हाँ दोस्तों, बेरी बेरी नामक रोग होता है विटामिन बी की कमी से। बेरी बेरी नामक रोग होता है तो विटामिन बी की कमी से होता है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन बी का रासायनिक नाम है। हाँ दोस्तों, विटामिन बी का रासायनिक नाम है तो थायमिन नाम है। क्या नाम है दोस्तों? थायमिन। विटामिन बी का रासायनिक नाम है थायमिन। विटामिन बी का अच्छा स्रोत है खमीर है, मांस है और अंडा है। हाँ दोस्तों, विटामिन बी का अच्छा स्रोत है खमीर, मांस तथा अंडा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम है। हाँ दोस्तों, विटामिन सी का रासायनिक नाम है तो एस्कॉर्बिक एसिड। हाँ दोस्तों, एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी का अच्छा स्रोत है आंवला, नींबू तथा संतरा। हाँ दोस्तों, आंवला, नींबू तथा संतरा विटामिन सी का अच्छा स्रोत है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग। हाँ दोस्तों, विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग है तो एस्कॉर्वी नाम के रोग हैं।
विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग है तो स्कर्वी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विटामिन डी की, हाँ दोस्तों विटामिन डी का रासायनिक नाम है, विटामिन डी का रासायनिक नाम है तो कैल्सीफेरॉल है। हाँ दोस्तों विटामिन डी का रासायनिक नाम है तो कैल्सीफेरॉल है। विटामिन डी का अच्छा स्रोत है तो सूरज का प्रकाश। हाँ दोस्तों सूरज का प्रकाश विटामिन डी का अच्छा स्रोत है। और विटामिन डी का रासायनिक नाम अगर पूछता है तो कैल्सीफेरॉल, आप याद कर लीजिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के वीडियो पाने के लिए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है रिकेट्स। हाँ दोस्तों रिकेट्स यानी कि सूखा रोग नामक बीमारी होती है तो विटामिन डी की कमी से। हाँ दोस्तों रिकेट्स यानी कि सूखा रोग नामक बीमारी होती है तो विटामिन डी की कमी से होती है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जनन क्षमता में कमी तथा मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं विटामिन ई की कमी के कारण। हाँ दोस्तों जनन क्षमता में कमी तथा मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं विटामिन ई की कमी के कारण। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विटामिन ई का रासायनिक नाम है। हाँ दोस्तों विटामिन ई का रासायनिक नाम है तो क्या है? टेकोफेरॉल। हाँ दोस्तों विटामिन ई का रासायनिक नाम है तो टेको टेकोफेरॉल नाम है विटामिन ई का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रक्त थक्का नहीं बनता है। हाँ दोस्तों रक्त थक्का नहीं बनता है विटामिन के के कारण। हाँ दोस्तों रक्त थक्का नहीं बनता है विटामिन के के कारण नहीं बनता है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किया था, किसने किया था? तो विलियम हार्वे ने किया था। रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किया था, किसने किया था दोस्तों? तो विलियम हार्वे ने किया था, सन 1928 ईस्वी में किया था। कितने सन में किया था दोस्तों? सन 1928 ईस्वी में किया था। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आरबीसी। हाँ दोस्तों आरबीसी के निर्माण में सहायक तथा कोबाल्ट पाया जाता है तो विटामिन बी ट्वेल्व में। हाँ दोस्तों आरबीसी के निर्माण में सहायक तथा कोबाल्ट पाया जाता है तो विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व को ही हम लोग साइनोकोबाल्मिन के नाम से भी जानते हैं, साइनोकोबाल्मिन के नाम से भी जानते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के हृदय का सामान्य स्पंदन यानी कि धड़कन गति होती है बहत्तर बार प्रति मिनट, एक मिनट में बहत्तर बार धड़कती है। हाँ दोस्तों मनुष्य के हृदय का सामान्यतः धड़कन गति होती है बहत्तर बार प्रति मिनट यानी कि एक मिनट में बहत्तर बार। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वस्थ मनुष्य का श्वसन दर होता है। हाँ दोस्तों स्वस्थ मनुष्य का श्वसन दर होता है सोलह से अठारह बार प्रति मिनट, एक मिनट में सोलह से अठारह बार होती है। ओके दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मनुष्य एक दिन में श्वसन करता है। हाँ दोस्तों, मनुष्य एक दिन में श्वसन करता है बाईस सौ बार। हाँ दोस्तों, मनुष्य एक दिन में श्वसन करता है बाईस सौ बार करता है, यानी कि सोलह सौ के जी वायु करता है। कितना करता है दोस्तों? सोलह सौ के जी वायु श्वसन करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सर मानव शरीर में सामान्य रक्त दाब होता है। हाँ दोस्तों, मानव शरीर में सामान्य रक्त दाब होता है एक सौ बीस बाटा अस्सी। हाँ दोस्तों, मानव शरीर में सामान्य रक्त दाब होता है एक सौ बीस बाटा अस्सी होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रक्तचाप मापने वाला यंत्र है। हाँ दोस्तों, रक्तचाप मापने वाला यंत्र है तो सिग्मोमैनोमीटर। कौन सी है दोस्तों? सिग्मोमैनोमीटर है। रक्तचाप मापने वाला यंत्र है सिग्मोमैनोमीटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? एक स्वस्थ व्यक्ति में रक्त की मात्रा होती है। हाँ दोस्तों, एक स्वस्थ व्यक्ति में रक्त की मात्रा होती है पाँच से छः लीटर। हाँ दोस्तों, एक स्वस्थ व्यक्ति में रक्त की मात्रा होती है पाँच से छः लीटर होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रक्त को थक्का बनने या जमने में सहायता करता है या सहायक होता है तो फाइब्रोजीन। हाँ दोस्तों, रक्त को थक्का बनने या जमने में सहायक होता है तो फाइब्रोजीन होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रक्त का रंग लाल होता है हीमोग्लोबिन के कारण। हाँ दोस्तों, रक्त का रंग लाल होता है हीमोग्लोबिन के कारण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है लाल रक्त कण यानी कि आरबीसी का जीवन काल होता है 20 से 120 दिन का। हाँ दोस्तों, लाल रक्त कण यानी कि आरबीसी का जीवन काल होता है 20 से 120 दिन का होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल रक्त कण का निर्माण होता है। हाँ दोस्तों, लाल रक्त कण का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। कहाँ पर होता है दोस्तों? अस्थि मज्जा में होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। श्वेत रक्त कण यानी कि डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। हाँ दो सॉरी दोस्तों, हाँ क्या क्वेश्चन कह रहा है? श्वेत रक्त कण यानी कि डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में या लिम्फोनोड में या यकृत एवं पीलिया में। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। श्वेत रक्त कण यानी कि ल्यूकोसाइट का जीवन काल होता है दो से चार दिन का। हाँ दोस्तों, श्वेत रक्त कण यानी कि ल्यूकोसाइट का जीवन काल होता है दो से चार दिन का होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है डब्ल्यूबीसी। हाँ दोस्तों, डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य है शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाना। डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या है? तो शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आरबीसी का मुख्य कार्य क्या है? आरबीसी का मुख्य कार्य क्या है? तो शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाना आरबीसी का काम है। हाँ दोस्तों, आरबीसी का मुख्य कार्य क्या है? तो शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाना आरबीसी का काम है। ओके दोस्तों, इतना क्वेश्चन था, मैं पार्ट टू में इतना क्वेश्चन लेकर आया था। उम्मीद किया हूँ कि आपको सारा क्वेश्चन याद हो गया होगा। अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसमें जो भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ सिलेक्टेड क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में रिपीट करता ही करता है ये सारा क्वेश्चन। तो अभी आज आप पार्ट टू देखे हैं, कल पार्ट थ्री मिलेगा और कल पार्ट फोर मिलेगा। मैं उम्मीद करूंगा कि पार्ट फोर तक ही पूरा पाँच सौ क्वेश्चन करा दूं, जिससे आपको डायरेक्ट बेनिफिट हो। ओके दोस्तों, आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं। आप पढ़ते रहिए, मन लगा के पढ़िए। अगर अभी तक आप वीडियो को ये शेयर नहीं किए हैं तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर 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 बेल आइकन भी बजा दीजिए, ताकि कभी भी मैं वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको मिले। ओके दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, बाय।